यहाँ ये आपको लेना है एक कटोरी बेसन। बेसन आपको बारीक वाला लेना है, जो पैकेट वाला बेसन आता है ना, वो आपको लेना है। नमक लेना है स्वाद अनुसार। नमक आप थोड़ा सा कम लेना, क्योंकि जब इसका आटा गूँथेंगे ना तो ऑलरेडी क्वांटिटी कम हो जाती है बेसन की, तो नमक ज़्यादा हो सकता है। यही हमने ली है अजवाइन। ये मैंने आधा चम्मच से थोड़ा सा कम अजवाइन ली है। अजवाइन थोड़ी सी इसमें ज़्यादा डलती है। या हम लेंगे इसको खस्ता करने के लिए दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। एक कटोरी में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल जाएगा। कलर के हिसाब से बिल्कुल आपको दो पिंच हल्दी लेनी है। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आपको लेना है बेकिंग सोडा, वो भी आपको लेना है बिल्कुल एक चौथाई चम्मच से भी कम। बेकिंग सोडा ही इसमें डलेगा। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये होता है बेकिंग पाउडर। आपको ये इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, fafda बेकार हो जाएगा, वो दरदरा बनेगा। अब ये जो चीज़ें हमने ली है ना, इसे हम हाथों से अच्छे से इसमें मिला देंगे। fafda बनाते वक्त आपको किन चीज़ों का मेन ध्यान रखना है? बेसन। एक तो बेसन दरदरा वाला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में आता है, पैकेट वाला वही होना चाहिए। दूसरा, आपको बेकिंग पाउडर इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, बेकिंग सोडा डालना है। जैसे जो बेसन आप लड्डू बनाने के लिए यूज़ करते हैं या फिर बूंदी बनाने के लिए यूज़ करते हैं रायते के लिए, वही बेसन होता है, वही बेसन आपको इसमें लेना है और वो आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमने चीज़ें अच्छे से इसमें मिला ली हैं। अब हमें इसका डो लगाना है। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, दो से तीन चम्मच एक बार में आप डालना। और फिर आपको इसका डो कैसा लगाना है, जैसा आप रेगुलर में डो लगाते हो ना रोटी के लिए, उससे थोड़ा सा टाइट आपको लगाना है बस। पानी भी थोड़ा थोड़ा करके डालना, आप चाहे तो चम्मच से भी डाल सकते हैं। एक साथ यदि आपसे थोड़ा सा ज़्यादा डल भी गया ना, थोड़ा सा बेसन मिला लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर हमें इसका डो तैयार करना है। अब ये हो सकता है आपके हाथों पर थोड़ा सा चिपके, हल्का सा हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेना। देखिए अभी ये बेसन है, फूलेगा, तो अभी तो हमने इसको सेट करने के लिए रख देते हैं पाँच मिनट के लिए, ताकि ये फूल जाएगा। फिर हम इसे अच्छे से नीट करेंगे। तो अभी पहले इसको ढककर रख देते हैं। और इतना डो लगाने में इतना ही पानी लगा है जितना मैंने कटोरी में लिया था ना, जिससे बेसन लिया था। कटोरी की हाइट के हिसाब से बस एक इंच पानी इसमें लगा है। डो चेक कर लेते हैं। तो यहाँ हमारे पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे हम अलग प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और हाथों पर हम लगाएंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और इसे आपको अच्छे से नीट करना है। हाथों पर रिफाइंड ऑयल आपको दो से तीन बार लगाना है। जैसे ही हाथ आपके ड्राई हो जाएंगे ना, आपको फिर से ऑयल लगाना है। इसी तरीके से करते हुए आपको इसे अच्छे से नीट करते हुए गूंथना है। आप देखेंगे इसके ऊपर बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है, बिल्कुल भी क्रैक्स इसके ऊपर नहीं होने चाहिए।
और ये हाथों में बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। एकदम परफेक्ट हमारा डो लगकर तैयार हुआ है। आज मैं आपको इसी से दो तरीके से fafda बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए तैयार कर लेते हैं। इसमें से हम एक पेड़ा तैयार करेंगे इस तरीके से। जितना छोटा नींबू रहता है ना, उसी साइज़ का आपको पेड़ा तैयार करना है। सर्कल हमने बना लिया। अब इसको आप इस तरीके से सिलेंड्रिकल शेप में कर लेंगे। अब यहाँ ये मैंने ली है पॉलीथिन। पॉलीथिन पर आपको ऑयल लगाना है ताकि बेसन इसके ऊपर चिपके ना। और जो हमने पेड़ा तैयार किया था ना, उसे आप इस तरीके से जितना कर सकते हैं आपको उतना ही कम इसको बेलना पड़ेगा। तो ये इस तरीके से करके अब आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से रखना है और हल्का सा प्रेस कर देना ताकि ये खिसके ना। और इसे इस तरीके से बीच में करके आपको हथेली से इस तरीके से आगे की तरफ करना है। बहुत ज़्यादा प्रेशर आपको नहीं लगाना है। और यदि आप डो को टाइट रखेंगे ना तो क्या होगा, इस तरीके से स्मूथली नहीं जाएगा, बीच में ही टूट जाएगा। तो आपको डो ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। आप फिंगर से करेंगे तो वो थोड़ा ज़्यादा फैलेगा, इसीलिए आप इस तरीके से हथेली से करेंगे ना तो ईजीली बन जाएगा। और हल्के हाथ से आपको करना है। और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना पतला बना है। इस तरीके से जैसे आप रोटी बनाते हो ना, उतना पतला बना है ये। इस तरीके से पॉलीथीन की हेल्प से आप आराम से बना सकते हैं। आपको दूसरा तरीका दिखाती हूँ। इस तरीके से लंबाई में हमने इसको कर लिया हल्का सा हाथ से, और आप बेलन से भी इसे आराम से कर सकते हैं। ये इस तरीके से हल्के से आप इस बेलन को कराना, हल्का सा प्रेशर आपको लगाना है, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ ये भी बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत इजी है बनाना इसे। टेस्ट आपको बिल्कुल मार्केट के फाफड़े जैसा आएगा। पॉलीथीन की हेल्प से बनाएंगे ना तो आप इसे आराम से इस तरीके से उठा सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको सेक कर भी तैयार कर लेते हैं। यहाँ ये मैंने पहले एक डाल दिया था। देखिए फ्लेम को आपको रखना है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर आपको इसे अच्छा क्रिस्पी सेकना है। बहुत ज़्यादा आपको इसका गोल्डन कलर नहीं करना है। इस तरीके से आप नाइफ़ ले सकते हैं उसकी हेल्प से, क्योंकि अक्सर ये मुड़ जाता है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, या फिर आपके पास अगर और बड़ी कढ़ाई है तो आप वो भी ले सकते हो। तो इसी तरीके से हमें ये थोड़ा सेक कर तैयार करने हैं। फ्लेम को आपको मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही इसी तरीके से पलट पलट कर आपको इसे क्रिस्पी फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा गोल्डन कलर आपको इसका नहीं करना है। तो यहाँ इस तरीके से सेक कर तैयार हो गया है। ये देखेंगे दोनों साइड से इसे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी सभी fafda हम बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ ये हमने सभी fafda बनाकर तैयार कर लिए हैं। इसको सीखने में वक्त लगता है, ध्यान रखिएगा, तो जल्दी नहीं करनी है। मीडियम फ्लेम पर आराम से आप इसको सीखने देना। और यदि आपको लगता है ये सिक तो गया है लेकिन सॉफ्ट है, तो फिर आप फ्लेम को और कम कर देना और अच्छे से क्रिस्पी होने देना। यहाँ ही तैयार हो गया है हमारा जेठालाल का फेवरेट fafda. आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.